दोषी लोग थे उनको पकड़ा जा रहा है, उनके लिए सर्च ऑपरेशन भी किया गया है और जो लोग भागे हुए हैं उनको पकड़ने की कोशिश की जा रही है। अभी तक 116 लोग ये अरेस्ट हो चुके हैं और उनको <clears throat> आज उनका रिमांड लिया जाएगा और ताकि उनसे और जानकारी लेकर के जो भी लोग इसमें दोषी पाए जाएंगे उनके, उनको पकड़ करके उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। हाँ, जो आम नागरिक हैं उनकी सुरक्षा करना ये हमारा दायित्व है। उस सुरक्षा के लिए हमारी जो सुरक्षा एजेंसीज हैं, हमारी पुलिस है, वो सतर्क है। बाकी हरियाणा में भी जो कोई छोटी मोटी घटनाएं हुई हैं वो सब कंट्रोल कर ली गई हैं, स्थिति सामान्य हो गई है। आ, मेरी जनता से अपील भी है कि वो लोग शांति बनाए रखें और चूँकि आपसी तनाव में भाईचारा बिगड़ता है, भाईचारा बना करके रखने से ही अपने प्रदेश की खुशहाली है, तो किसी प्रकार की घटना को आगे न बढ़ने दें, ऐसा मैं जनता से अपील करता हूँ।
तो जनता से शांति की अपील करते हुए हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल को आपने सुना और साथ ही उन्होंने इस बात की जानकारी भी साझा की कि करीब 116 लोगों को अरेस्ट किया गया है, उन लोगों की रिमांड ली जाएगी और साथ ही इनसे पूछताछ के आधार पर पूरी साजिश को बेनकाब किया जाएगा। साथ ही शांति की अपील भी हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने की। उनका कहना था कि अब हालात सामान्य हैं और साथ ही प्रशासन लगातार कार्रवाई कर रहा है इस सिलसिले के अंदर। तो अभी तक 116 लोग नूंह हिंसा मामले को लेकर गिरफ्तार हुए हैं। ये महत्वपूर्ण और बड़ी जानकारी हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने साझा की और उनका कहना था कि इस मामले के अंदर हरियाणा में फिलहाल हालात सामान्य हैं।
Zee News.